नमस्कार, इस समय हम Madhubani के मधवापुर प्रखंड स्थित पिहवारा गांव में मौजूद हैं और यहाँ बीते एक सप्ताह से बाढ़ का पानी खत्म नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से स्थानीय लोगों को बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। बाढ़ के पानी की वजह से यहाँ के घरों में चूल्हा भी नहीं जल रहा है, लोग सही तरीके से खाना भी नहीं बना पा रहे हैं, साथ ही लोगों को रहने के लिए भी काफ़ी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। प्रशासन की ओर से कोई आश्रय अ, घर नहीं बनाया गया है, ना ही इन लोगों को किसी प्रकार की सहयोग की गई है, ऐसा ये ग्रामीण बता रहे हैं। इनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो बाढ़ है उसका स्तर क्या है और इस पानी से लोग कितने प्रभावित हैं। अपना नाम बता दीजिए।
मोहम्मद नजरुल, हम तीन नंबर वार्ड हैं।
मोहम्मद नजरुल जी, कितने लोग प्रभावित हैं?
पचास घर प्रभावित है बाढ़ से, जिसमें पच्चीस घर इधर है पच्चीस घर करीब दुष्टोली में है, एक नंबर वार्ड में।
हाँ। अच्छा।
हाँ, हम लोग सी ओ साहब के फ़ोन किए हैं, अभी तक लोग कोई चीज़ का राहत नहीं मिला है। सारे गरीब परेशान हैं और हम लोग फ़ोन करते हैं तो फ़ोन उठाने के लिए भी तैयार नहीं है, कहता हम कहाँ से दें।
पानी आए हुए कितने दिन हो गए?
एक हफ्ता हो गया पानी आए हुए।
अच्छा।
हाँ, सारे घर में पानी घुसा हुआ था, कोई उधर खाना बना रहा था, कोई उधर खाना बना रहा था, कोई गांव में शरण लिए हुआ था।
हम्म।
हाँ, कोई तरीके से वह पानी ख़त्म हुआ तो सब धीरे धीरे आ रहा है, फिर भी देखिए बदबू कितना है।
हाँ, पानी पूर्ण रूप से खत्म नहीं हुआ अभी।
नहीं, कम से कम महीनों दिन लगेगा। पानी के चारों तरफ घेराव है, पानी बहने का कोई संभावना नहीं है।
हाँ। तो प्रशासन के द्वारा क्या कहा जा रहा है?
आया था सीओ साहब, सब आया था, पानी के कटाव किया उधर, तो पानी तो सरकने वाला है नहीं, तो कहाँ जाएगा पानी?
हम्म।
पानी के बहाव कहीं नहीं है।
सब चीज़ से दिक्कत होता है माल जाल है अपने है सब घर द्वार सब सब पानी से सब ढहन मना गेलै सब गिर गेलै कहाँ रहब? खाना बनाबैके दिक्कत है कहाँ?
खुद कहाँ रहते हैं फिर आप लोग?
तऽ वही में रहते हैं वही चौकी धऽ के वही पर रहते हैं।
अच्छा।
हाँ तरी में पानी ऊपर से बैठल रहै छी।
अभी कितने दिनों से पानी जमा है यहाँ?
हाँ आठ तैयो अथी हफ्ता दिन से है।
हफ्ता दिन से। कोई आप लोगों की सुध लेने के लिए आया है?
हाँ हाँ। ई अबै छै मुखिया सब अबै है देख के चलि जाइ छै। ई नहि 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 आया नहीं आया नहीं।
सीओ सीओ आए हैं? नहीं आए हैं। ठीक है। तो इस दौरान फिर दिक्कतें कैसी आती है? फिर राशन वासन कहाँ से लाते हैं आप लोग?
कहाँ से लाता है की करू चूड़ा आम सब बीछ के लबै छियै तऽ चूड़ा आम खाइ छी कथी हाँ एकदम।
रोड पर भी पानी लगा रहता है? नाव का सहारा मिलता है क्या?
हाँ नहीं किछो नहीं नहीं किछो नहीं है।
नाव वाव कुछ नहीं मिलता है।
कहियो हमरा सबके नहि कतहु भेटल आ एमरियो नहि भेटल। आँय अमरियो बाल बच्चा सब उपास पड़ैए सब चीजके बन्द भऽ गेलै ओन्ने।
हाँ।
सी ओ बी ओ आबे नहि करै सी ओ बी ओ आबै अपन बान्ह देख के चलि जाइए। आँय अयतै एनी तब ने होइतै बात।
हाँ।
आँय नहि
तो नहीं आता है, कोई देखने नहीं आता है।
नहि कोइ नहि देखे आबैए।
बाढ़ के दौरान क्या क्या दिक्कतें आती है?
दिक्कत है सब चीजके माल जाल बकरा बकरी आदमीके सबके। आँय खाना उना वएह दोकान पर से कीन के लबै है आम चूड़ा खाइ छी।
फिर खाना वाना कैसे बनाते हैं?
चूरा खाते हैं।
है हाँ आ आम खाते हैं। गाछ पर से झूला झूला के हुनका हुनका गाछ पर से।
अच्छा तो एक बात बताइए घर में कितना पानी रहता है?
आय
पानी रहता है जी?
घर में के पानी अब सूख गया।
हाँ।
अच्छा पानी रहे। सूख गया रोड पर रहा है वही रोड पर।
हम्म रोड पर पानी
आ सी ओ बी ओ अबे नहीं कहले तहिया से। एक बेर से और अहाँ सब आयल तऽ नहीं देखलियै।
हम्म। कोई नहीं आता है आप लोगों के सुध लेने के लिए।
नहीं चूड़े आ आम कते लोग खतै आँय? आ गर्मी गर्मियो कऽ दै छै तऽ आदमी मरबे करतै।
अच्छा। अच्छा मोहम्मद नजरुल जी कितने लोग प्रभावित हैं?
पचास घर प्रभावित है बाढ़ से जिसमें पच्चीस घर इधर है पच्चीस घर करीब दुष्टोली में है एक नंबर वार्ड में।
हाँ। अच्छा।
हाँ हम लोग सी ओ साहब के फ़ोन किए हैं अभी तक लोग कोई चीज़ का राहत नहीं मिला है। सारे गरीब परेशान हैं और हम लोग फ़ोन करते हैं तो फ़ोन उठाने के लिए भी तैयार नहीं है कहता हम कहाँ से दें।
पानी आए हुए कितने दिन हो गए?
एक हफ़्ता हो गया पानी आए हुए।
अच्छा।
हाँ सारे घर में पानी घुसा हुआ था कोई उधर खाना बना रहा था कोई उधर खाना बना रहा था कोई गाँव में शरण लिए हुआ था।
हम्म।
हाँ कोई तरीके से वह पानी ख़त्म हुआ तो सब धीरे धीरे आ रहा है फिर भी देखिए बदबू कितना है।
हाँ पानी पूर्ण रूप से खत्म नहीं हुआ अभी।
नहीं कम से कम महीनों दिन लगेगा पानी के चारों तरफ़ घेराव है पानी बहने का कोई संभावना नहीं है।
हाँ। तो प्रशासन के द्वारा क्या कहा जा रहा है?
आया था सीओ साहब सब आया था पानी के कटाव किया उधर तो पानी तो सरकने वाला है नहीं तो कहाँ जाएगा पानी?
हम्म।
पानी के बहाव कहीं नहीं है।
नसीम जी क्या दिक्कत है यहाँ पर?
दिक्कत यही है कि पानी की परेशानी है हम लोग को। जा जारन नहीं है खाने का दाना नहीं है।
हम्म। हम्म।
कहाँ बनाएँगे सो घर में पानी घुसा हुआ है।
हम्म।
मतलब कोई चीज़ का यहाँ सुविधा नहीं है।
प्रशासन की तरफ़ से कोई आया है आपकी देखभाल करने?
कोई नहीं आया है।
किसी प्रकार का छिड़काव किया जा रहा है पानी को दूषित होने से बचाने के लिए?
अब कुछ नहीं कुछ भी नहीं है।
कुछ भी नहीं।
कुछ भी नहीं है।
ठीक है तो बाढ़ के दौरान ये जो धौस नदी का पानी है ये तो हमेशा आता रहता है बहुत बार बाढ़ की चपेट में ये गांव रहा है प्रभावित रहा है तो ऐसी परिस्थिति में फिर आप लोग क्या करते हैं?
मतलब बाढ़ आता है तो छड़की टूटने पर परेशानी होता है।
हम्म।
छड़की न टूटने पर कोई परेशानी नहीं।
तो इस बार क्या हुआ था?
छड़की टूटा है।
टूट गया था।
हाँ।
मरम्मत कराई गई प्रशासन के द्वारा।
हाँ वो हल्का हुआ हुआ है पर पानी का छेका सिर्फ़ दिया गया है और कोई बाँध बंधा हुआ नहीं है।
हम्म। हम इस समय इसी गांव में मौजूद हैं और यहाँ के स्थानीय लोग जिस तरीके से बातचीत कर रहे हैं, बता रहे हैं कि बाढ़ के दौरान उन्हें तमाम समस्याओं का सामना करना पड़ता है, खास तौर पर तब जब उन्हें घर से बाहर निकलना हो, राशन सामग्री लानी हो या फिर घर पर खाना बनाना हो, क्योंकि स्थानीय लोगों के मुताबिक दो से तीन फीट पानी उनके घर में जमा होता है और इस बार जो पानी आया है वो तटबंध टूटने की वजह से आया है। इस पर प्रशासन कुछ कार्य नहीं कर रहा है, ऐसा स्थानीय लोग आरोप लगा रहे हैं। इनके मन में उनके प्रति नाराजगी है। बाकी जो ग्राउंड रिपोर्ट है वो हम आपके पास अपडेट कर रहे हैं।